कि हैं लोग बात करने वाले हैं टॉप टैन मोस्ट अवेक्टिड बाइक जो आप लोग इंडिन मार्केट में 2020 में मिल जाएंगी और काफी जादा लोग इसन बाइक काफी टाइम से इंतजार कर रहे हैं और हो सकता है कि 2021 ऐसा टाइम हो जिसमें आप लोगो आपकी ड्रीम बा होगा इस कोई भी कोश्यों कर देना आप उसका अंसर 100% मिल जाएगा तो स्टार्ट करते हैं नंबर वन बाइक से यह हैं बजाज की तरफ से एनस्टुहंडड़ एफाई वैसे तो इस बाइक को बाकी जो कंट्रीज में बजाज की जहां पे भी सेल होती है वहां पे सेल प्लस डूल चैनल ABS के सपोर्ड बाइक के लुक्स की बात की जाए तो लुक्स में आपको कोई भी चेंज नहीं मिलने वाले हैं सेम टू सेम वैसी ही होने वाली है पावर में आप लोग वही 23.5 बहुप का पावर 18.3 नूटर में टॉर्ट विट सिक स्पीट गेरबॉक्स सा का ओल्ड वेरेंट आता है इसमें कार्बूरेटर मिलता है बाइक का जो लॉंच रेट है वो लगबग आप लोगो मार्च अप्रेल 2020 में यह बाइक मिल जाएगी पटते हैं दूसरी बाइक की तरफ यह होंडा की तरफ से होंडा की तरफ से होंडा सीभी 150 आर बेसिकली कुल अच्छा काम नहीं कर रहा है इन सब सेग्मेंट में एक यूथ को बाइक चाहिए बट अब जब से उसकी 250 CVR की मार्केट डाउन होई है तो हो सकता है आप लोगों यह बहुत जल्ब मिल जाए 149 CC का सिंगल सेलेंडर लिक्विट कूल एफ इंजन मिलेगा जो कि 20 बहप का पावर और 15 न्यूटर मेंटर का टॉर्क जनरेट करेगा बाइक काफी जदा क्लासी होने वाली है मतलब रेट्रो लुक टाइप की बाइक होने वाली अगर आप लोग भी एक रेट्रो टाइप की भाइक ढून रहे हैं तो यह आप लोग हो सकती है डूल चनल एबिए सिक जो काफी जदा लोगों को कॉस्टी लगती है तो उसी के अंदर आप लोगों एक 300cc के सेग्मेंट में एक नेकड बाइक मिलने वाली है जो कि 312cc का इंजिन 33BHP का पावर 27.3 Nm का टॉर्क जनरेट करेगी बाइक देखने में आप लोगों ऐसा लग सकता है कि जो आपाची के उपर थोड़ा बहुत बेस्ट होगी डुवल चैनल ABS LED light LED टेल लाइट और बाइक आएगी एक नेकड के अंदर बाइक का जो प्राइज होने वाला है वो लगभग 20000 रुपीज होने वाला है और यह बाइक भी आप लो मिड में 2020 मिलेगी बढ़ते हैं नेक्स बाइक की त है और इस बाइक के अंदर आप लोगो सेम वही पाउर मिलेगा जो आप लोगो आप लोगों को चूज करना होता पौंसी बाइक करेंगे कमेंट करके बताना लाइक की बात की जाए तो यह बाइक आप लोगों को 2020 के मिड से पहले-पहले मिल सकती है अब बढ़ते हैं अपनी नेक्स बाइक की तरफ जो की है यह बाइक का काफी जदा लोग मुझसे सवाल करते हैं और इस बाइक के बारे में न्यूज भी काफी आने लगी है यह है टीवेस की जैपलीन इसके दो विरिंट्स आप लोगों इंडियन मार्केट में मिलने वाले अब बढ़ते हैं अब बढ़ते हैं नेक्स बाइक की तरफ यह होने वाली है बजाच की करते हैं और बाकी लेने के बाद काफी ज़्यादा लोग मोडिफिकेशन भी कराते हैं बट बजाज जो कंपनी है वह अपनी तरफ से एक डॉमिनर की स्क्लैम्डर बाइक की लॉंच करने वाली है जिसमें आप लोगो सब पूश डॉमिनर वाला मिलेगा 373cc का इंजिन 40 बह बॉक्स बस आपको थोड़े कॉस्मेटिक चेंजिस मिलेंगे लाइक आपको काफी ज़दा एडवेंचर टाइप की बाइक बना के दी जाएगी और डी कंपनी की तरफ से पाइक का प्राइस वहीं रहेगा आप लोगों लाक नाइंटी थाउजन के आसपास और यह बाइक आप लोगों को जल्द से जल्द फरवरी या मार्च में मिल जाएगी बढ़ते हैं नेक्स बाइक की तरफ यह एक ट्विन सेलेंडर इंजन वाली बाइक है यह है एंटी 03 यामाहा की तरफ से काफी जादर लोग इस बाइक को अपना ओन करना चाते हैं मतलब काफी टाइम से वेट कर रहें इस बाइक का यह बाइक फुली बेस होने वाली है जो आर्थरी का इंजन है उसके ऊपर बेस होने वाली है और यह उसका में असफित्व से इन्सपैर होने वाला है मतलब के अंदर वही आप लोगों को आर्थी वाला इंजन मलब 312 सीसी का ट्विन सेलेंडर इंजन मिलेगा जो कि एफाई प्लस लिक्विड कुल होगा इंटर्ण वेर इंटर्ण वेर इंटर्ण वेर इंडिया में वैसा नहीं करती बट्यामा को यह चीज देखनी चाहिए जैसा हम लोगों चाहिए वैसा देना चाहिए भले थोड़ा पैसा लग जाए अनलोग फुली डिंजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर होने वाला है बाइक का जो प्राइज है वो लगबग आप लोगो थ्री लैक के आसपास पड़ेगा और यह एक्सपेक्टिड है कि आप लोगो 2020 में मिल जाएगी जो इसकी आर्थ लिए वह अभी 19 दिसंबर को 2019 में लॉंच होने वाली है और काफी जल्दी आपको यह बाइक भी इंडियन मार्केट में मिल जाएगी तो गाइज अब जो सबसे सबसे जादा मोस्ट अवेटिड बाइक है वो है बजाज की तरफ से RS 400 जी गाइज RS 400 काफी जादा टाइम से वेट की जा रही है इंडियन मार्क करेगा टॉर्क का भी कुछ नहीं कह सकते की टॉर्क कितना करेगा कितना नहीं फ्यूल इंजेक्टिट सिस्टम के साथ बाइक आएगी जो की बिए 6 इंजन होगा 6-speed gearbox साथ बाइक होगी इस बाइक का प्राइज लगभग आप लोग को टू लैक से लेकर 2.5 15 लैक क्या सबस कि नहीं हो टॉब्स फीड होने वाली बाइक का लगभग आप लोग वन एक आप लोग नंटी होने वाला है कैस आप लोग बताना जरूर कि आप लोग किस बाइक के लिए सबसे ज्यादा इंट्रस्टिटेड हैं लेने के लिए तो सब्टाइब की बाइक है जो आप लोग जा चुकी है तो उसी वज़ा से कंपनी अपनी एक और न्यू बाइक लेकर आने वाले जो कि आरन फाइब वी-3 की कॉंपुटिशन बनेगी मतलब यह बाइक में आप लोग वही सीबी 150 वाला इंजन मिलेगा सेम 149 का सेंगल सेलेंडर फ्यूल लिक्विट कूल फ्यूल इंजक्टिट सिस्टम मिलेगा जो कि वही बिल्कुल सेम लुक वाइस बात करोगे तो बिल्कुल सेम बिल्कुल सीबीर जासी होगी लेकिन उसकी कटिंग और जिसकी शेप होगी वह काफिजदा एट्रेक्टिव उनाई जाएगी जिससे की लोग काफ ज़्यादा पसंद करें सिक्सी स्पीड गेर बॉक्स साथ आएगी डूल चैनल होने वाला बाइक में बाइक का जो प्राइज हो सकता है कि आप लोग मुझे ज़रूर बताना कि अगर आप लोगो आरुन फाइप वी थी मिले और आप लोगो क ये जो CBR 150R है वो मिले तो आप लोग दोनों में से कौन सी बाइक लेना पसंद करेंगे जो आरवन लवर हैं आरवन वी थी लवर हैं वो तो वही लेंगे बट आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और आप लोगों किसी भी टाइप की वीडियो चाहिए आप लो मुझे कमेंट कर सकते हूं आप लोगों के लिए वीडियो बना दूँगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई एंड एंड खर एंड इंड रिर घंड डिर किसी बदल्सिए लोगों का एंड उल्जए वीडियो कि मढ़े अषन के लिए ऊचर वीडियो तो मिलते हैं ब खर मैंडे हैं खर भीडियोगों तक का मेंड़ पर एंड़ीऑ ये रेड़ा है झाल झाल झाल